आज हम बनाएँगे तवे पर आटे के biscuit. वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
सबसे पहले हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसमें हम डालेंगे इस तरह से 80 ग्राम घी। ये जो कप है इसकी नाप है 80 ग्राम। आप बिना नाप के बिल्कुल मत बनाइएगा, इसी कप से नाप कर हम 80 ग्राम के ही लगभग लेंगे पिसी हुई शक्कर। घी आपका बिल्कुल पिघला हुआ या बहुत ज़्यादा ठोस नहीं होना चाहिए, यानी कि सख्त नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ऐसा ही मुलायम कंसिस्टेंसी में होना चाहिए। तो जो घी इसमें लिपट गया है हम उसे भी निकाल लेंगे, नहीं तो फिर नाप में ऊपर नीचे हो जाएगा। आप किसी कटोरी, कप, चम्मच का इस्तेमाल करें नाप के लिए, नाप लेकिन ज़रूर लें। तो जितना हमने घी लिया है उतनी ही हमने पिसी हुई शक्कर ली है। अब हम इसे एक विस्कर की सहायता से या चम्मच की सहायता से इसे अच्छी तरह से फेंटेंगे। तो अभी ये देखिए कितना सूखा सूखा लग रहा है, लेकिन जैसे ही आप फेंटेंगे ना तो घी और चीनी जब मिक्स होगा तो इतना बढ़िया टेक्सचर आएगा, बिल्कुल ये फूल जाएगा एकदम बढ़िया, एकदम झाग जैसी बन जाएगा, फेन जैसा हो जाएगा। तो वैसे ही आपको, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है वीडियो में, बिल्कुल इसी स्टेज तक आने तक आपको फेंटना है बढ़िया से। तो अब ये जब फेंट लेंगे तो इसमें हम डालेंगे इसी कप से दो कप गेहूं का आटा। तो नाप का बिल्कुल आपको एकदम सीधा सरल नाप है, जितना घी उतना चीनी, उसका दोगुना आटा। फ्लेवर के लिए इसमें थोड़ा सा हरा इलायची कूट करके हमने डाल लिया है। अब हम इसे, मेन काम जो हमारा है वो डो लगाने का है यहाँ पर। तो डो अगर अच्छे से नहीं लगा होगा तो biscuit बनाने में आपको दिक्कत आएगी, आपके biscuit चटक भी जाएंगे और टूटेंगे भी। तो विस्कर को अब रखिए एक साइड और हाथों का कीजिए इस्तेमाल। हाथों से एकदम हल्के हाथों से, ताकत का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। ना ही इस बैटर डो को मुट्ठी के बीच में दबा दबा कर जिस तरह आटे को आप गूंथते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बस इसे कंबाइन करना है, तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से कंबाइन करना है। तो हल्के हाथों से ऐसे ही करेंगे। इसमें एक दो मिनट आपको लगेगा, ऐसे ही करते रहें जैसा मैं दिखा रही हूँ अभी वीडियो में आपको करते हुए। ऐसे ही जब करते रहेंगे तो डो एकदम चिकना हो जाएगा और एक भी सूखा आटा नहीं रह जाएगा। सारा आटा घी और शक्कर में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा और बढ़िया एकदम चमकदार डो आपको मिलेगा। थोड़ा थोड़ा आप इस तरह से हाथों से कर सकते हैं, लेकिन इसे गूंदना यानी नीड बिल्कुल नहीं करना है, बस ऐसे ही मिलाना है आपको हाथों से। ज़्यादा हाथों की गर्मी इसमें नहीं देनी है, उससे हो सकता है कि डो जो है वो आपका गीला हो सकता है और biscuit बनाने में फिर प्रॉब्लम आएगी। अब हमारा डो जो है वो लगभग लगभग तैयार होने वाला है। तो इसे आप तोड़ कर देखिए, देखिए इस तरह तोड़ कर देखिए तो बिल्कुल अलग-अलग हो जाना चाहिए, खिंचाव बिल्कुल नहीं होना चाहिए, यानी कि अभी ये एकदम ग्लूटेन फ्री जैसा दिख रहा है, तो ऐसा ही होना चाहिए। बस इसे थोड़ा सा अच्छे से और एकदम फाइनली एकदम मिक्स कर लेते हैं।
तो मुश्किल से दो मिनट मैंने इसको इस तरह से नीट किया है। अब यहाँ हमने ले लिया है पिस्ता, कुछ ऊपर सजावट के लिए, गार्निशिंग के लिए बारीक काट लिया है। आप इसकी जगह बादाम और काजू ले सकते हैं। अब हम प्री हीटिंग कर लेते हैं। मेरे पास दो तवा है, तो ये जो ब्लैक वाला तवा है इसे मैं Oven की तरह इस्तेमाल करूँगी। तो इसे पहले मैं गर्म होने रख देती हूँ। धीमी आंच पर इसे मैं चार पाँच मिनट तक अच्छे से गर्म होने दूँगी। दूसरा वाला जो तवा है उस पर मैं बेकिंग करूँगी। अगर आपके पास तवा नहीं है तो कोई भारी थाली वगैरह ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए फिर आपको पहले वाले तवे पे नमक डालना पड़ेगा। तो मैं एक तवे के ऊपर दूसरे तवे को इस तरह से रखूँगी और इस ऐसे ही बेक करूँगी। तो मेरा जो तवा है वो भारी है, इसलिए biscuit जलेंगे नहीं। अब हम biscuit बनाना शुरू करते हैं। जितने बड़े और छोटे आप बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से थोड़ा सा पोर्शन लीजिए आटे का, हाथों के बीच में रख के हल्का सा चिकना कीजिए और अगल बगल से अगर ये थोड़े चटक रहे हों तो इसको हाथों के बीच में रख के थोड़ी देर इसे हाथ की गर्मी देंगे, यानी कि गोल करेंगे, ऐसे रब करेंगे तो ये बिल्कुल चिकना हो जाएगा। और फिर आप जैसे भी बनाना चाहते हैं, जितने छोटे बड़े मोटे पतले, उसी हिसाब से आप अपने मनचाहे शेप और साइज़ में बना सकते हैं। जब ये बन जाएगा तो हम बीच में इस तरह से पिस्ता रख देंगे और हल्का सा पिस्ता दबा देंगे। अगर पिस्ता नहीं दबाएंगे तो बाद में जब biscuit पक जाएगा और आप उठाएंगे तो ये गिर भी सकते हैं, यानी कि पिस्ता नीचे झड़ सकता है। और सारे biscuit हम इसी तरह से बना बना के तवे के ऊपर रखते जाएंगे। अब सारे biscuit मैंने बना के रख लिए हैं। तो देखिए मेरे biscuit बिल्कुल भी चटके हुए नहीं हैं। वो पहला वाला बिल्कुल थोड़ा सा दरार दिख रही होगी किनारे से, बाकी देखिए कितने फ़ाइन बने हैं। और मैंने एकदम आइडियल साइज़ में बनाए हैं, जैसे मार्केट से हम बेकरी से लाते हैं। सभी के ऊपर मैं सबको रखकर पिस्ता से सजा लूँगी। और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इस रेसिपी को। आप यकीन मानिए बेकरी से biscuit लाना भूल जाएंगे आप, उन आपको इनका टेस्ट इतना पसंद आएगा, इतने शुद्ध हैं ये और बहुत ही बहुत ही टेस्टी हैं ये खाने में। सबके ऊपर पिस्ता रख दिया है। अब सबको हल्के हल्के से दबा दूंगी जिससे कि सभी में बाद तक सजावट बनी रहे। और अब हम इन्हें बेक करने ले चलते हैं। अच्छे से इनकी फिनिशिंग कर लें तभी तवे पर रखें, क्योंकि एक बार तवे पर रखने के बाद आप इनमें कुछ भी नहीं कर पाएंगे। फिर हम सीधे इन्हें पकने पकने के लिए छोड़ देंगे। अब तवा यहाँ पर गर्म हो चुका है, आंच बिल्कुल धीमी है, तो इसके ऊपर तवा रख देंगे और ढक्कन से कवर करके 25 मिनट तक पकने देंगे। 20 मिनट के बाद एक बार आप चेक ज़रूर करें, आपको कसर लगे तो 5 मिनट और पकाएं या उससे ज़्यादा भी। मैंने मेरे biscuit 25 मिनट में रेडी हुए थे, आपको हो सकता है 35 मिनट भी लग जाएं।
और आपको क्या करना है 25-20 मिनट के बाद में थोड़ा सा इसे biscuit को उठा के देखेंगे, नीचे से अगर कलर अच्छा आया है और ऊपर biscuit में उंगली लगा के देखिएगा, अगर डो आपके हाथों में चिपक के नहीं आ रहा है, इसका मतलब है biscuit बेक हो चुके हैं। और बीच में आपको तवे को इधर उधर घुमाते ज़रूर रहना रहना है, नहीं तो बीच वाले biscuit जल जाएंगे और अगल बगल वाले जो साइड वाले हैं वो कच्चे रह जाएंगे। और biscuit जब आप रखें तवे पे सेट करें तो उनके बीच में थोड़ा गैप होना चाहिए क्योंकि ये फूलते हैं। अब मेरे biscuit बेक हो गए हैं तो मैं इन्हें नीचे उतार कर ठंडा करती हूँ। 25 मिनट बेक करने के बाद में biscuit मैंने नीचे उतार लिए थे और इन्हें अब मैं पूरी तरह ठंडा करूँगी, 20-25 मिनट तक ठंडा होने दूँगी।
Biscuit हमारे पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं। मैंने आराम से आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था इन्हें ठंडा होने के लिए। नीचे से दिखा देती हूँ, देखिए बिल्कुल बेकरी जैसा कलर है ना, जैसा बेकरी में लाते हैं। अब देखिए Oven की बात थोड़ी सी अलग होती है। Oven में क्या होता है, आपके ये ऊपर से जब पकते हैं तो ज़्यादा चटक जाते हैं, लेकिन टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होता, दिखने में ही थोड़ा सा अंतर होता है। देखिए ध्यान आपको ये ये रखना है कि जो तवे के बीच में मैंने डाले थे उनका टेक्सचर थोड़ा सा डार्क हो गया है, तो इन्हें ध्यान देना है कि ये जले नहीं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, तवे को एडजस्ट करते रहना है बार बार और आंच का खास ख्याल रखना है। मैंने इन्हें 25 मिनट पकाया है बिल्कुल धीमी आंच पर। हो सकता है आपको ज़्यादा टाइम लग जाए या कम टाइम लगे, तो डिपेंड करता है इनके साइज़ पर और आपके गैस की फ्लेम पर। मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये बिल्कुल बेकरी की तरह टूट रहा है। मैं आपको इसकी जाली भी दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए, है ना, एकदम कैसे लेयर दिख रही है ना जाली आपको। और तोड़कर दिखाती हूँ, देखिए है ना एकदम परफेक्ट। उम्मीद है आप इसको ज़रूर बनाएंगे। और इतने में हमारे ये पूरे एक दर्जन biscuit बनकर तैयार हुए थे। हमने कितना आटा लिया था, अस्सी अस्सी ग्राम के कप से दो कप, यानी कि हमने लगभग डेढ़ सौ ग्राम आटा लिया था। डेढ़ सौ ग्राम आटे में हमारे जो ये गेहूं के आटे से बने हुए हैं, कोई बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं किया गया है। ज़रूर बनाइए घर पर जब भी कोई ना हो, मेहमान आने वाले हैं और इस टाइम lockdown में दुकानें भी बंद चल रही हैं। अगर biscuit ना हो तो इस तरह से आप आधे घंटे के अंदर biscuit को तैयार कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर कीजिए, जिससे कि वो लोग भी बना पाएँ और आप भी बनाइए, मज़े लीजिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा मेरे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर लिखिएगा। आपका कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यू रखता है। अगर पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और मैं चलती हूँ। इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करिएगा सभी के साथ में।